हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel Ak educational squad में स्वागत है। फ्रेंड्स, मैं फिर आपके लिए लेकर आ गया हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चन, वो भी ह्यूमन बॉडी से रिलेटेड, ठीक है, यानी मानव शरीर से संबंधित क्वेश्चन है। कितने? 50, और वो भी वन लाइनर हैं हमेशा की तरह। और क्वेश्चन मैं आपको बता देता हूँ फ्रेंड्स, जो आज के क्वेश्चन हैं इन पर मैं डिस्कस नहीं करूंगा, सीधा वन लाइनर हैं तो वन लाइनर ही इनको पढ़ेंगे, क्योंकि मैं लगभग इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन हैं किसी न किसी परीक्षा में आए हुए सभी क्वेश्चन हैं, और ये सारे क्वेश्चन मैं अन्य वीडियो में अपनी पढ़ चुका हूं डीपली, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, तंत्रिका तंत्र की संरचनात्मक व कार्यात्मक इकाई क्या कहलाती है? तो ये कहलाती है न्यूरॉन, ठीक है, क्या कहलाती है? न्यूरॉन कहलाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, प्रश्न नंबर दो, जन्म के बाद किस ऊतक में कोई कोशिका विभाजन नहीं होता है? तो ये होती है तंत्रिका कोशिका, ठीक है, क्या होती है? तंत्रिका कोशिका होती है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर तीन देख लेते हैं क्या है। प्रश्न नंबर तीन है, तंत्रिका तंत्र संबंधी अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है न्यूरोलॉजी, ठीक है, क्या कहते हैं? न्यूरोलॉजी कहते हैं इसको। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार क्या है, पीयूष ग्रंथि शरीर में कहाँ पाई जाती है? तो ये पाई जाती है मस्तिष्क में, ठीक है, कहाँ पाई जाती है? मस्तिष्क में पाई जाती है। प्रश्न नंबर पाँच, मानव त्वचा को रंग कौन प्रदान करता है? हमारी जो त्वचा होती है उसको रंग कौन प्रदान करता है? ये होती है मेलानिन, ठीक है, मेलानिन की संख्या, ये सॉरी मात्रा जिसमें अधिक होगी उसका रंग उतना ही मतलब गाढ़ा होगा, काला होगा, ठीक है। अगला देखते हैं क्या है प्रश्न नंबर छः। प्रश्न नंबर छः है, विश्व रक्तदान दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है चौदह जून को, ठीक है। अगला है प्रश्न नंबर सात, मनुष्य की आंखों के रंग को कौन निर्धारित करता है? जो हमारी आंखें होती हैं तो आंखों का जो रंग होता है उसको कौन निर्धारित करता है? तो ये करता है परतारिका, या फिर इसको आइरिस भी बोला जाता है, ठीक है, क्या? परतारिका या आइरिस। अगला देखते हैं क्या है प्रश्न नंबर आठ, मानव नेत्र के किस हिस्से में रक्त नहीं पाया जाता है? मानव नेत्र के किस हिस्से में रक्त नहीं पाया जाता है? तो ये होता है कार्निया, और इसको ही क्या बोलते हैं? नेत्र पटल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेत्र पटल बोलते हैं, ठीक है, याद रखना। प्रश्न नंबर अगला देखते हैं नौ, घासों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? घास यानी घास फूस, ठीक है, घास का मतलब घास फूस जो होती है। तो क्वेश्चन हमारा है घासों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है एग्रो एग्रो एग्रोस्टोलॉजी, ठीक है, क्या है? एग्रोस्टोलॉजी कहा जाता है इसको, ठीक है।
चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर दस, वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा होती है, तो ये होती है ऑक्सीजन की इकतीस सॉरी इक्कीस प्रतिशत और जो नाइट्रोजन होती है उसकी अठहत्तर प्रतिशत होती है। ठीक है, आपने हमें कमेंट में बताना है कि कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा वायुमंडल में कितनी होती है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह है, ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो ये पाई जाती है हाइड्रोजन। ठीक है, सर्वाधिक मात्रा में हाइड्रोजन पाई जाती है। अगला देखते हैं क्या है प्रश्न, नारियल का कौन सा भाग खाए जाने योग्य होता है? तो नारियल का जो भाग खाए जाने योग्य होता है वो होता है भ्रूण पोष। ठीक है, क्या होता है? भ्रूण पोष होता है। अगला है प्रश्न नंबर तेरह, मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग होता है, तो ये होता है सेरिब्रम। ठीक है, क्या होता है? सेरिब्रम होता है। अगला देखते हैं क्या है प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह है, शरीर की वह कौन सी ग्रंथ है जो एक साथ अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों का दोनों कार्य करती है? ठीक है, इसको रिपीट कर देता हूँ। शरीर का वह कौन सा शरीर की वह कौन सी ग्रंथ है जो एक साथ अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों कार्य करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा अग्नाशय। ठीक है, अग्नाशय। और जो अग्नाशय होती है, ये ग्रंथ जो होती है सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथ इसको भी कहा जाता है। ठीक है, सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथ कौन होती है? ये अग्नाशय होती है। ठीक है, और जो बहिर्स्रावी अंतःस्रावी दोनों कार्य करता है एक साथ कौन कर लेता है? अग्नाशय कर लेता है। और अग्नाशय ही शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि होती है। ठीक है, याद रखना। प्रश्न नंबर पंद्रह देख लेते हैं क्या है इसी क्रम में। प्रश्न नंबर पंद्रह है, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो ये होता है जनन शक्ति। ठीक है, क्या होता है? जनन शक्ति, जनन शक्ति में कमी। ठीक है, क्या होगा आंसर? जनन शक्ति का कम होना। ठीक है, विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? जनन शक्ति यानी जो जनन क्षमता होती है उसमें कमी हो जाती है। अगला है प्रश्न नंबर सोलह, कौन सा हार्मोन्स हृदय को नियंत्रित करता है? तो ये होता है एड्रेनेलिन हार्मोन्स। <clears throat> ठीक है, कौन है? एड्रेनेलिन हार्मोन्स होता है। अगला है प्रश्न नंबर सत्रह। प्रश्न नंबर सत्रह क्या है? इंसुलिन में कौन सा धातु उपस्थित होता है? ठीक है, यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया है। ठीक है, क्या है हमारा को रिपीट कर देते हैं क्वेश्चन को। इंसुलिन में कौन सा धातु उपस्थित होता है? तो इसमें जस्ता उपस्थित होता है। ठीक है, प्रश्न नंबर सत्रह क्या है? इंसुलिन में कौन सा धातु उपस्थित होता है? तो इसमें जस्ता उपस्थित होता है। प्रश्न नंबर अठारह देख लेते हैं, किस गैस को प्राणवायु गैस कहा जाता है? तो इसको ऑक्सीजन को कहा जाता है। ठीक है, अगला है प्रश्न नंबर उन्नीस, लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन। ठीक है, टाइलिन एंजाइम पाया जाता है लार में। अगला है प्रश्न नंबर उन्नीस। प्रश्न नंबर उन्नीस है, प्रश्न नंबर उन्नीस क्या है? लार में कौन सा, ठीक है, क्या है? लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो ये हो गया हमारा टाइलिन। ठीक है, और प्रश्न नंबर बीस देख लेते हैं क्या है। कोशिकाओं का अध्ययन कहलाता है, तो ये कोशिकाएं, कोशिका का अध्ययन जो होता है वो साइटोलॉजी कहलाता है, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस, विश्व एड्स दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है एक दिसंबर को, ठीक है। कब? एक दिसंबर को। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर बाईस, प्रश्न नंबर बाईस है, मानव शरीर में हड्डियां तथा दांत किसके बने होते हैं? तो जो हमारी हड्डियां होती हैं वो दांत, जो दांत होते हैं वो किसके बने होते हैं? वो ट्राई कैल्शियम फास्फेट के बने होते हैं, ठीक है। किसके? ट्राई कैल्शियम फास्फेट के बने होते हैं हड्डियां और दांत। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर तेईस, एड्स के विषाणु मनुष्य के शरीर में किसे नष्ट करते हैं? जो एड्स के विषाणु जो होते हैं मनुष्य के शरीर में किसको नष्ट कर देते हैं? तो ये करते हैं लिम्फोसाइट को, ठीक है, लिम्फोसाइट को नष्ट कर देते हैं एड्स के विषाणु। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर चौबीस, क्या है प्रश्न नंबर चौबीस? प्रश्न नंबर चौ प्रश्न नंबर चौबीस है हमारा, किस पेड़ की छाल, ठीक है, किस पेड़ की छाल का प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है? तो ये होता है दालचीनी, ठीक है। क्या होता है? दालचीनी का जो पेड़ होता है इसकी छाल का प्रयोग मसाले के रूप में किया जाता है। प्रश्न नंबर पच्चीस, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथ कौन सी है? तो ये होती अवटु ग्रंथ, ठीक है, जिसे हम थायराइड ग्रंथ भी बोलते हैं, ठीक है, अवटु ग्रंथ या थायराइड ग्रंथ भी बोलते हैं। अगला है प्रश्न नंबर छब्बीस, प्रश्न नंबर छब्बीस है, टिटनेस रोग से कौन सा शरीर का अंग प्रभावित होता है? तो ये होता है तंत्रिका तंत्र, ठीक है। टिटनेस को हम लागजा या धनुष रोग भी बोलते हैं और इससे क्या प्रभावित होता है? तंत्रिका तंत्र प्रभावित हो जाता है। अगला देखते हैं <clears throat> प्रश्न नंबर सत्ताईस, टाइफाइड रोग से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये आंत प्रभावित होती है, ठीक है। क्या है, हमारी आंतें जो होती हैं पेट में वो प्रभावित हो जाती हैं। प्रश्न नंबर अट्ठाईस देख लेते हैं क्या है। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है फाइलेरिया, ठीक है, फाइलेरिया जिसे हम हाथी पांव या फिर पील पांव भी बोलते हैं, ठीक है। फाइलेरिया यानी हाथी पांव या पील पांव भी बोला जाता है। तो फाइलेरिया रोग किस मच्छर के काटने से होता है? तो ये होता है क्यूलेक्स मच्छर के काटने से, ठीक है, क्यूलेक्स मच्छर के काटने से फाइलेरिया होता है, ठीक है। और फाइलेरिया में क्या होता है, एक पांव सूजकर मोटा हो जाता है, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर क्या है, प्रश्न नंबर हमारा उनतीस, ठीक है, ट्वेंटी नाइन। डीएनए की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो ये की थी जोहान फ्रेडरिक मिशर ने, ठीक है। और करी कब है? अठारह सौ उनहत्तर में करी है, ठीक है। डीएनए की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? जोहान फ्रेडरिक मिशर ने अठारह सौ उनहत्तर में की थी। अगला देखते हैं क्या है प्रश्न नंबर तीस, तो वह कौन सा शहर, वह कौन सा शरीर का भाग है जो अपनी टूटी हुई कोशिकाओं को स्वतः एवं शीघ्र ठीक कर लेता है? तो ये हो जाएगा यकृत, ठीक है। रिपीट कर देता हूँ, वह कौन सा शरीर का भाग है जो अपनी टूटी हुई कोशिकाओं को स्वतः शीघ्र ही ठीक कर लेता है? तो ये होता है यकृत यानी लीवर, ठीक है। अगला है प्रश्न नंबर इकतीस, प्रश्न नंबर इकतीस क्या हो जाएगा हमारा क्वेश्चन?
प्रश्न नंबर इकतीस है, रक्त रक्त परिसंचरण की खोज किसने की थी? तो ये की थी विलियम हार्वे ने, ठीक है, किसने? विलियम हार्वे ने की थी। अगला है प्रश्न हमारा, फेफड़ों की क्षमता यानी जैवधारिता किसमें मापी जाती है? तो फेफड़ों की जैवधारिता या क्षमता किसमें मापी जाती है? तो ये मापी जाती है स्पायरोमीटर में, ठीक है, किससे? स्पायरोमीटर से। अगला है प्रश्न नंबर तैंतीस, विश्व पोलियो दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व पोलियो दिवस प्रत्येक वर्ष चौबीस अक्टूबर को मनाया जाता है। अगला है प्रश्न नंबर चौंतीस, प्रश्न नंबर चौंतीस क्या है हमारा? विश्व पर्यावरण दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष पाँच जून को। प्रश्न नंबर पैंतीस देख लेते हैं क्या है, यकृत, ठीक है, क्या है, यानी यकृत का अध्ययन कहलाता है। तो यकृत का अध्ययन जो हो, होगा, यकृत का अध्ययन क्या कहलाएगा? तो ये होगा हेपेटोलॉजी, ठीक है, ये हेमेटोलॉजी नहीं है, ठीक है, हेमेटोलॉजी तो रक्त का अध्ययन हो जाता है, लेकिन हेमे हेपेटोलॉजी है, ठीक है, क्या है हेपेटोलॉजी, ये किसका अध्ययन है? रक्त, ये मतलब यकृत का अध्ययन कहलाता है हेपेटोलॉजी, और जो रक्त का अध्ययन होता है वो हेमेटोलॉजी होता है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। अगला देखते हैं, किडनी का <coughs> सॉरी किडनी का अध्ययन कहलाता है, तो ये कहलाता है नेफ्रोलॉजी, ठीक है, किडनी यानी गुर्दे का जो अध्ययन कहलाएगा क्या कहलाएगा? नेफ्रोलॉजी कहलाएगा। प्रश्न नंबर सैंतीस, श्वसन तंत्र का मुख्य अंग है, तो ये होता है फेफड़े, ठीक है, नाक मुंह जो होते हैं ये सब क्या होते हैं, सिर्फ मतलब हवा जाने का रास्ता होते हैं, मार्ग होते हैं, जो सांस लेते हैं वो हम जो वो फेफड़ों से ही लेते हैं, ठीक है। अगला देखते हैं क्या है, प्रश्न नंबर अड़तीस, विश्व स्वास्थ्य दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो ये सात अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न नंबर उनतालीस, सबसे लंबी मांसपेशी कौन सी है? तो सबसे लंबी जो मांसपेशी जो होती है वो सार्टोरियस होती है, ठीक है, सबसे लंबी मांसपेशी कौन सी होती है? सार्टोरियस होती है। अगला है क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन है चालीस नंबर क्वेश्चन, चालीस नंबर, सबसे बड़ी मांसपेशी कौन सी होती है? तो ये होती है ऑप्टिमस मैक्सिमस मांसपेशी मसल, ठीक है, ऑप्टिमस मैक्सिमस मसल होती है कौन सी? ये वाली, ठीक है, ऑप्टिमस मैक्सिमस मसल कूल्हे में पाई जाती है। और जो सबसे लंबी थी, ठीक है, अभी देख लेते हैं यहाँ पे, सबसे लंबी मांसपेशी कौन कौन सी थी? वो सार्टोरियस थी, वो जांघ में पाई जाती है, ठीक है, जांघ में। अब आपको लंबा और मतलब इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, लंबा और बड़ा में, ठीक है। जैसे मान लो मैं अभी यहाँ पे बना ही देता हूँ ये वाला, ठीक है, ये मान लो कोई खेत है, ठीक है, और इसी तुलना में मैं एक यहाँ से ये बना देता हूँ, ठीक है, ये वाला। तो ये अभी मैं इसको इस तरीके से बनाता हूँ, मान लो जैसे कोई ये खेत है, ठीक है, ये खेत है, ठीक है, और दूसरा एक खेत बना रहा हूँ मैं, ये वाला, ठीक है। अब इसमें जब लंबा लंबा कहे जा, कहा जाएगा जो, तो जो ऊपर वाला है ये लंबे में आ जाएगा और जो बड़े की बात करी जाएगी तो ये बड़ा वाला ये हो जाएगा, ठीक है, बड़ा वाला ये हो जाएगा और जो लंबे की बात करी जाएगी तो लंबा ये हो जाएगा, ठीक है। तो बड़ा वाला कौन है? ये वाला है, ठीक है, बड़ा ये है, ये वाला, ठीक है। चलिए उम्मीद करें समझ में आ गया होगा। तो सबसे बड़ा, बड़ी जो है वो कौन सी है मांसपेशी? सबसे बड़ी जो सबसे लंबी कौन सी है? सार्टोरियस है, ठीक है, कौन सी है? सार्टोरियस है। और सबसे जो लंबी है, सॉरी मैं शायद ये वाला देखते हैं, सबसे लंबी मांसपेशी सार्टोरियस है, ठीक है। सबसे लंबी मांसपेशी क्या है? सार्टोरियस है, जो कि जांघ में पाई जाती है। और जो सबसे बड़ी मांसपेशी है वो ऑप्टिमस मैक्सिमस है, जब जो कि कूल्हे में पाई जाती है, ठीक है, ध्यान रखना। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न नंबर क्या है? प्रश्न नंबर इकतालीस, ठीक है, प्रश्न नंबर इकतालीस है। प्रश्न नंबर इकतालीस क्या है? शरीर में कुल मांसपेशियां, शरीर में कुल मांसपेशियों की संख्या होती है ये, तो ये हो जाएगी छः सौ उनतालीस। अगला देख लेते हैं क्या है, प्रश्न नंबर बयालीस, हड्डियों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो ये हड्डियों में ओसिन प्रोटीन पाया जाता है। प्रश्न नंबर तैंतालीस देख लेते हैं, मांसपेशियों में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो इसमें ओसिन प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है, सॉरी मायोसिन, मांसपेशियों में मायोसिन और हड्डियों में ओसिन प्रोटीन, ध्यान रखना, ठीक है, हड्डियों में ओसिन प्रोटीन और मांसपेशियों में मायोसिन प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर चौवालीस क्या है, प्रश्न नंबर चौवालीस देख लेते हैं क्या है। प्रश्न नंबर चौवालीस है, विश्व धूम्रपान निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये प्रत्येक वर्ष इकतीस मई को मनाया जाता है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर पैंतालीस, विश्व कैंसर दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो विश्व कैंसर दिवस प्रत्येक वर्ष चार फरवरी को मनाया जाता है। प्रश्न नंबर छियालीस देख लेते हैं क्या है, S T H S T H hormones की कमी से मानव शरीर में कौन सा रोग हो जाता है? तो ये बौनापन हो जाता है, ठीक है, क्या? बौनापन यानी नाटापन, जो कद काठी में छोटा ही रह जाता है, उसकी हाइट सामान्य से बहुत ही कम होती है, जिसकी ऊंचाई, जिस व्यक्ति की ऊंचाई सामान्य से बहुत कम होती है उसको क्या बोलते हैं? बौना बोलते हैं, ठीक है, नाटा बोलते हैं। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर क्या है हमारा, प्रश्न नंबर है सैंतालीस, ठीक है, सैंतालीस है, हमारे शरीर में कुल कितनी, कितने कशेरुकी खंड पाए जाते हैं? ठीक है, हमारे शरीर में कुल कितने कशेरुकी खंड पाए जाते हैं? तो इनकी संख्या होती है तैंतीस। प्रश्न नंबर अड़तालीस, अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष छः अप्रैल को मनाया जाता है। और प्रश्न नंबर उनचास देखते हैं, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय खेल दिवस प्रत्येक वर्ष उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, मेजर ध्यानचंद के जन्म दिन पर, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर पचास क्या है। प्रश्न नंबर पचास है हमारा, डेंगू बुखार में, डेंगू बुखार के समय शरीर में किसकी मात्रा मुख्य रूप से घट जाती है? ठीक है, डेंगू बुखार के समय, डेंगू बुखार के समय शरीर में किसकी मात्रा मुख्य रूप से घट जाती है? तो ये होती है बिंबाणु, जिसे हम प्लेटलेट्स भी बोलते हैं, ठीक है। अगला देखते हैं क्या है प्रश्न हमारा, अगला प्रश्न है हमारा इक्यावन नंबर, सोयाबीन और मूंगफली में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? तो सोयाबीन और मूंगफली में सर्वाधिक मात्रा में क्या पाया जाता है ये आपने हमें कमेंट में बताना है। तो चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं सारे क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे और ये किसी न किसी परीक्षा में आए हुए क्वेश्चन है, सारे रिपीटेड क्वेश्चन है। उम्मीद करेंगे सारे क्वेश्चन आपको कहीं ना कहीं परीक्षा में हेल्प जरूर करेंगे। और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए यदि हमारे चैनल पर अभी भी नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, अपने यार दोस्तों में शेयर कर दीजिए। मिलते हैं कल फिर एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।